आदमी और औरत, आदम और हव्वा एक सुन्दर बाग में रहते थे, जो परमेश्वर ने उनके लिए बनाया था, पर शर्तान एक धूर्थ सांप की तरह आया, और आदम और हव्वा की परिख्शाली। क्या बरमेश्वर ने तुमको सही में कहा, इन पेड़ों के फलों को मत खाओ, सामने हव्वा से पूछा, केवल बीच वाले पेड़ से, हव्वा ने जवाब दिया, अगर हम इस से फल खाएं, तो हम मर जाएंगे, तुम नहीं मरोगे, सांप ने कहा, यहाँ पर एक कारण है, कि क्यों परमेश्वर नहीं चाहते, कि तुम इस पेड़ से खाओ, अगर तुम खाओगे, तो तुम उसके जैसे बन जाओगे, जो वो जानता है, तुम भी हव्वा ने फल खा लिया, उसने कुछ आदम को भी दिया, जो उसके साथ था, उसने भी इसे खाया, और एक दम से उन्होंने वो जाना, जो उन्होंने पहले कभी नहीं जाना था एक बात जो वो जानते थे, वो ये कि वो नंगे थे, उन्होंने अपने आपको ढखने के लिए पत्तों को जोड़-जोड़ कर सिल लिया, उन्होंने पहले कभी भी डर और शर्म को महसूस नहीं किया था, इसलिए वो जानते थे कि कुछ गलत हुआ है आदम, हववा, परमेश्वर ने आवाज दे, हम छिप रहे हैं, आदम ने कहा, हम नंगे हैं, तुम इसलिए ये जानते हो, क्योंकि तुम ने उस पेड़ से खा लिया है परमेश्वर ने गहरी सास लिए, तब आदम ने हववा को दोश दिया, और हववा ने साप को दोश दिया परमेश्वर ने कहा, सां, तुपेट के बल चलेगा, एक स्त्री का पुत्र तुझे हराएगा, हववा, संतान पैदा करना कठिन होगा, आदम, अन उगाना मुश्किल होगा तब परमेश्वर ने आदम और हववा के लिए कपड़े बनाए, और उन्हें बाग से बाहर भेच दिया उसने एक ज्वाला में तलवार के साथ एक स्वर्गदूत को वहां पर रखा, ताकि वो वापस ना आ सके